मस्ट्र केम के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कि इस वी इंडर हम किस तरीके से क्यालकुलेत कर सकते हैं किसी भी सॉविड़ मॉडल का मस्टेन के अंदर हमें कुछ इस्ट्रेक्श फॉलो करने रहता हैं तो for example कि हमारे इस समय window screen पे आपको एक solid model सो हो रहा है तो आईए समझते हैं कि किस तरीके से हम Mastercam के इसका weight calculation कर सकते हैं तो Mastercam में weight calculation करने के लिए सबसे पहले आपको जाना home tab में home tab में यहाँ पे एक command रहता है check solid जैसे हम check solid के यहाँ पे नीचे की तरफ arrow पर click करेंगे तो यहाँ पर एक command आता हमारा option solid properties तो हमें click करना solid properties पर जैसे हम solid properties पर click करते हैं तो Mastercam automatically हमारे solid model को analyze करता है और यहाँ पर हमें feel करनी होती है solid model की density जिसका अरत है कि हमारा solid model कौन से metal का बनावा है अगर for example कि मेरा यह MS का बनावा है तो हम जानते है MS की density जो है 7.85 होती है तो मैंने यहाँ पर MS की density input कर दी है और फिर यहाँ पर unit यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आपको जैसी मैं यहाँ पर complete करूँगा तो यहाँ पर automatically आपको weight जो है solid model का so करने लगेगा अब question यह आता है कि जो आपको यह weight दिख रहा है वो किस के अंदर है यह जो आपको weight दिख रहा है वो centimeter gram के अंदर जो weight है वो यहाँ पर so करता है अगर यहाँ पर मिलिमीटर में आपको value दिखा रहे है यहाँ पर units में आपका millimeter show हो रहा है तो जिसका अर्थ है कि जो आपको यह mass calculation है या weight show कर रहा है तो यह आपको दिखा रहा है gram पर ती mm है अगर यहाँ पर unit को change करके centimeter में कर देते हैं तो यहाँ पर यह आपको जो weight है वो gram पर centimeter के अंदर यहाँ पर show कर रहा है जैसे ही अगर आपको यह weight calculation के बाद अगर यहाँ आपको case में चीए तो आपको यहाँ पर जो value show हो रही है उसको 1000 से divide करना होगा तो हम किस तरीके से calculation कर सकते हैं